उड़द की दाल सामान्य रूप से खाने में उतनी स्वादिष्ट नहीं होती जितने स्वादिष्ट उसके व्यंजन बनते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बता दें कि उड़द की दाल के कुछ ऐसे अचूक उपाय हैं जो ना सिर्फ गरीबी दूर करने में सहायक हैं, बल्कि ये जीवन के कई संकटों को भी दूर कर देंगे। नमस्कार दोस्तों, JYOTISH GYAAN चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पर प्रतिदिन की समस्याओं के निवारण हेतु जानकारी उपलब्ध कराते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने हेतु चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। आइए दोस्तों जान लेते हैं कि किस प्रकार से उड़द की दाल आपके दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सकती है। शनिवार को सायकाल उड़द के दो साबुत दाने लेकर उन पर थोड़ा सा दही सिंदूर डालकर पीपल के वृक्ष के नीचे इक्कीस दिन तक नित्य रखें। ध्यान रहे कि वापस आते समय आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। जैसे ही आपके इक्कीस दिन समाप्त होंगे आप खुद ये चमत्कार देखेंगे कि किस प्रकार से आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके किसी भी प्रकार के बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं, आपको कहीं से उम्मीद की कोई भी किरण नहीं दिखाई दे रही है, तो आप ये उपाय जरूर करें और आपका सभी दुर्भाग्य आपसे कोसों दूर हो जाएगा। दूसरा अचूक उपाय, शनि दृष्टि दोष दूर करने के लिए उड़द की दाल के चार बड़े दाने शनिवार को प्रातः सिर से तीन बार उल्टा घुमाकर कौवों को खिलाएं। ऐसा सात शनिवार करेंगे तो शनि दोष दूर हो जाएगा। उड़द का दान करने से भी शनि दोष कम होता है। किसी भिखारी को भी उड़द की कचौरी खिलाने से आपके काम बनने लगते हैं, या फिर आप किसी सफाई कर्मी को उड़द की दाल का दान कर सकते हैं। दोस्तों तीसरा अचूक उपाय जिससे कि आप अपनी गरीबी को हमेशा हमेशा के लिए समाप्त कर लेंगे। शनिवार को अपने पलंग के नीचे एक बर्तन में सरसों का तेल रखें और अगले दिन उस तेल में उड़द की दाल के गुलगुले बनाकर कुत्तों और गरीबों को खिलाने से गरीबी दूर होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि उड़द की दाल के गुलगुले कैसे बनाने हैं, तो आप रात के समय उड़द की दाल को भिगो दें, सुबह उठकर उस दाल को पीस लें और फिर उसमें थोड़ा गुड़ या फिर चीनी मिलाकर एक घोल बना लें और उसके पश्चात कढ़ाई में तेल या घी गरम करें और उसमें छोटे छोटे से और उसमें छोटे छोटे से उड़द की दाल के पुए बना लें। इनको मीठे पुए या फिर गुलगुले भी कहा जाता है। आप ये गरीबों को खिलाएं। यदि आप कुत्तों को खिलाना चाहते हैं तो उसमें आप मीठा ना डालें, क्योंकि कुत्तों के लिए मीठा नुकसानदेह होता है। यदि आप ये उपाय करेंगे तो आपकी सात जन्मों की गरीबी दूर हो जाएगी। ये बहुत ही अचूक उपाय है। अच्छा, कितनी बार क्या होता है कि आपकी अच्छी भली चलती चलती दुकान में सब कुछ काम ठप हो जाता है। आपको लगता है कि आपकी दुकान किसी ने बांध रखी है।
तो आप यह कैसे जानें और आप क्या उपाय करें कि आपका काम फिर से पहले जैसा हो जाए? तो इसके लिए आप रविवार की शाम को चालीस दाने लेकर उन पर चालीस बार ये मंत्र पढ़ें। भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा, उठे जो डंडी कीके जो माल, भंवर वीर सोखे नहीं जाए। दोस्तों, ये बहुत अचूक उपाय है। इस मंत्र को पढ़कर दाल के दाने दुकान के चारों कोनों में बराबर मात्रा में डाल दें। दूसरे दिन सुबह देखें कि उड़द के दाने साबुत हैं या फिर उनमें से कुछ दाने छिटके, टूटे या फूटे हैं। साबुत हैं तो दुकान बंद ही नहीं है, और यदि साबुत नहीं है तो इसका मतलब है कि आपकी दुकान बंद ही है। अब आपको क्या करना है, आप ये ध्यान से सुनिए। यदि आप व्यवसायी हैं, आप पुराने उद्योग के चलते या फिर कोई नया उद्योग कर रहे हैं या फिर जो भी आप काम कर रहे हैं उस कार्य में आप सफलता पाना चाहते हैं, तो आप कोई भी लोहे की वस्तु लाकर अपने उद्योग स्थल पर रख दें। यानी जहां पर भी आपका बिजनेस है, आप वहां पर अपने किसी पुराने कारखाने की कोई भी वस्तु लाकर वहां पर रख दें। अपने किसी पुराने कारखाने की कोई लोहे की वस्तु लाकर वहां पर रख दें। यदि आपका कोई पुराना काम नहीं है, आप कोई नया काम कर रहे हैं, तो आप बाहर से मार्केट से लोहे की कोई वस्तु लाकर उस स्थान पर रख दें। जिस स्थान पर आप यह रखेंगे वहां पर आप स्वास्तिक बनाएं और वहां पर थोड़े से काले उड़द रखें। उसके ऊपर आप इस लोहे की वस्तु को रखें। ऐसा करने से आपका व्यवसाय पहले से दोगुनी रफ्तार से चलने लगेगा। ये बहुत अचूक और शक्तिशाली उपाय है, आप जरूर करिएगा। धन समृद्धि हेतु उपाय। शुभ मुहूर्त में उड़द की दाल को पिसवाकर उसके दो बड़े बनाएं। शाम को ठीक सूर्यास्त के समय इन पर शुद्ध दही और सिंदूर लगाएं। ध्यान रखें, उड़द की दाल में कोई अन्य दाल ना मिली हो। बड़ों को ले जाकर किसी पीपल के पेड़ के नीचे रखकर पीपल को प्रणाम करें। पीछे की ओर मुड़कर देखे बिना वापस घर लौट आएं और ध्यान रखें कि रास्ते में कहीं रुके नहीं और ना ही किसी से बात करें। यदि आप ऐसा इक्कीस शनिवार तक करेंगे तो दोस्तों आपका बिजनेस और आपका व्यवसाय बहुत तरक्की करेगा। चारों तरफ से धन के आने के रास्ते खुलेंगे, यानी कि धन नए नए मार्ग से आपके पास आएगा। कि बहुत शक्तिशाली उपाय है। यदि आप ऐशो आराम, धन संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस अद्भुत उपाय को जरूर करिएगा। अब एक आखिरी और बहुत अचूक उपाय किसी भी प्रकार की समस्या के निवारण हेतु। सवा किलो उड़द की दाल और ढाई सौ ग्राम काले तिल को मिलाकर पीस लें। अब प्रति मंगलवार को उस आटे को गूंथकर दीपक बनाएं और इक्कीस मंगलवार तक बढ़ते हुए क्रम में हनुमान जी को अर्पित करें। जैसे कि पहले दिन एक दीपक, दूसरे दिन दो दीपक, तीसरे दिन तीन दीपक लगाएं। इस तरह ग्यारह दिनों तक ग्यारह दीपक लगाएं और यह दीपक सरसों के तेल में ही लगाएं। जब ग्यारह दिन पूरे हो जाएं तो घटते क्रम में दीपक लगाना शुरू करें। इस उपाय को करने से आपके जीवन से हर तरह की समस्या समाप्त हो जाएगी।
और आपका जीवन पूरी तरह से खुशहाल और समृद्धशाली हो जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बेहद ही आसान और अचूक उपाय बताए गए हैं और ये उपाय बेहद ही शक्तिशाली हैं और शायद आज से पहले आपने ये उपाय कहीं नहीं सुने होंगे। तो आपको यदि ये जानकारी पसंद आई है, ये उपाय पसंद आए हैं, तो आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी शेयर करिए ताकि वो भी इन उपायों से लाभ प्राप्त कर सके। कल फिर आपसे पुनः भेंट होगी इसी प्रकार की जानकारी के साथ। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।